तुम्हारे ये इशारे, हम तो दीवाने हैं तुम्हारे, राज ये कैसे।
बैठ गए हैं अभी हम लोग जा रहे हैं आज कुशमा, जो वर्ल्ड का लार्जेस्ट suspension bridge है, वहाँ जा रहे हैं हम लोग। और मिथुन मुनि सब बस में बैठे हुए हैं अभी। अब ये है पोखरा में हम लोग, और पोखरा से कुशमा जाएंगे। करीब 60 किलोमीटर करीब दूरी है इसकी कुशमा की। मनु वगैरह सब पीछे बैठे हुए हैं अभी। लोग आप लोग को दिखाएंगे किस तरह का suspension bridge है, और काफ़ी लंबा दो पहाड़ को जोड़कर बनाया गया है। एक्चुअली इस तरह के ब्रिज बनाया जाता है अगर पहाड़ के उस पार कोई गांव है, उस गांव में पहुंचने के लिए, क्योंकि बरसात के दिनों में नदी फुल हो जाती है, तो नदी को पार करने के लिए इस तरह का ब्रिज बनाया जाता है जहां गाड़ियां नहीं चलती। तो वैसी जगह पर जाने वाले हैं हम कुशमा। तो पोखरा से कुशमा की यात्रा एंजॉय कीजिए आप लोग।
कुशमा जाते जाते हम लोगों को अभी एहसास हुआ कि हम लोग रियल नेपाल की सैर अभी कर रहे हैं। अभी तक तो हम काफ़ी परेशान हुए, लेकिन आज की यात्रा काफ़ी रोमांचक लग रही है। और यहाँ से जो हिमालय का दृश्य दिखाई दे रहा है, ग्लेशियर दिखाई दे रहा है, वो काफ़ी सुंदर, काफ़ी मनमोहक। इस पहाड़ी रोड को देखकर काफ़ी अच्छा लग रहा है। यहाँ ट्रेवल करना काफ़ी मज़ा आ रहा है। और यहाँ आसपास जो पहाड़ के ऊपर लोग बसे हुए हैं, घर बना रखे हैं पहाड़ के ऊपर, उनको देखकर भी काफ़ी अच्छी फीलिंग आ रही है। मतलब इस तरह भी लोग रह सकते हैं। हमने यहाँ आकर देखा नेपाल के लोग कितने मेहनती हैं। इन सब घरों को देखकर लगता है कि पहाड़ी की चोटी चोटी पर घर बनाकर रखे हैं। और ऐसा नहीं कि छोटे मोटे घर बना रखे हैं, अच्छे अच्छे सुंदर सुंदर मकान बना रखे हैं पहाड़ियों पर। फ्रेंड्स, नेपाल की खूबसूरती का अंदाज़ा हमें इस रोड में आने के बाद हुआ। हम लोग जा रहे हैं कुशमा।
ब्रेकफास्ट यहाँ मिलता है यहाँ इस तरह से। ये रोटी है अलग तरह की, क्या क्या बोलते हैं इसको, सेल रोटी है ये देखिए।
सेल रोटी।
हम लोग लेंगे इसको भी, खाकर देखेंगे कैसा लगता है। ये पास्ता है, ठीक है, पास्ता चना, इस सेल रोटी इसको बोलते हैं। हम लोग खा के देखते हैं कैसा लगता है। नेपाल का लोकल डिश है।
मस्त सब्जी है।
हम यहाँ खा रहे हैं सेल रोटी और पूड़ी। इसको बोलते हैं सेल। हल्का सा सूजी का लग रहा है, मीठा है, पर
ये हमारे तरफ जो पुआ बनाते हैं सूजी का, सेम वैसा ही टेस्ट आ रहा है।
तू बोल यार, पूरा तो बोलने तो है।
ये हल्का मीठा है, खाने में वैसा ही टेस्ट है, बस इसका बनाने का तरीका अलग है।
नहीं, बहुत घटिया।
पोखरा से कुशमा की यात्रा में मुझे अभी यह ख़राब रोड देखने को मिला और काफ़ी ख़राब है, बहुत काफ़ी ख़तरनाक है। किनारे एकदम खाई है और रोड का काम भी चल रहा है, लेकिन किनारे ज़बरदस्त खाई है। एक तरफ पूरी पहाड़ी है और एक तरफ खाई है। देखिए कैसा रोड है। फ्रेंड्स, नेपाल में रोड ट्रिप करो और डेंजरस रोड ना मिले, ऐसा हो नहीं सकता, ऐसा पॉसिबल नहीं है, क्योंकि 50-60 किलोमीटर की दूरी जब भी आप तय करते हो तो आपको डेंजरस रोड से होकर ही गुजरना पड़ेगा, क्योंकि नेपाल पूरा पहाड़ियों का देश है और पहाड़ियों पर रोड घूम घूम कर रोड बनाया गया है। तो काफ़ी खतरनाक चढ़ाई भी चढ़नी पड़ती है, उतरना भी पड़ता है। तो एक तरफ खाई एक तरफ रोड, ये तो हमेशा आपको देखने को मिलता रहेगा।
फ्रेंड्स, इंडिया में जिस तरह मिनी बस है वो नेपाल में इस तरह की बस चलती है हर जगह के लिए, क्योंकि यहाँ के रोड काफ़ी सकरे होते हैं और कहीं कहीं तो ऐसा होता है कि एक ही बस जा पाएगी, मतलब एक बस जाने का रास्ता रहता है। तो हम लोग अभी आ गए हैं कुशमा, और कुशमा से हम जा रहे हैं जो लॉन्गेस्ट suspension bridge है वहाँ जा रहे हैं। काफ़ी हरासमेंट वाला सफ़र रहा। कैसा रहा सफ़र मनु?
नहीं, ये सफ़र उतना हैरेसमेंट नहीं था। अभी तक का जितना भी सफ़र था, जो भी हमने बस में ट्रैवल किया, ये सबसे बेस्ट था। इसमें बहुत प्यारे प्यारे ब्यूटीफुल व्यूज़ भी देखने के लिए मिले और उतना थकावट भरा सफ़र नहीं था जो हम लोग ने अभी तक तय किया है।
कुशमा की सड़कों पर हम घूम रहे हैं और कुशमा एक्चुअली जो नाम है, मैं रहता हूँ कुसमी में, घर मेरा कुसमी में है, तो कुशमा <laughs> नाम मिलता जुलता है, थोड़ा अच्छा लग रहा है यहाँ पर, अच्छी फीलिंग्स आ रही हैं, आप लोग को भी मज़ा आएगा। और अभी जो ब्रिज देखेंगे आप, काफ़ी मज़ा आने वाला है, हम तो काफ़ी इंजॉय करने वाले हैं। कुशमा में दुकान है, देखिए क्या क्या मिलता है। देखिए इंडिया जैसी सब्जियां हैं यहाँ भी, मोबाइल शॉप भी है, सभी तरह की दुकानें हैं यहाँ पर।
हम लोग जा रहे हैं suspension bridge की ओर और मिथुन सब कोई पीछे है मेरे, मनु, मिथुन, गुड़िया सब पीछे पीछे आ रहे हैं। जितना मैं रोमांचित हूँ उतने वो लोग नहीं हैं अभी तक, एक्साइटेड नहीं है लोग। तो कहाँ लेके आ रहे हैं ऐसा सोच रहे हैं लोग।
नहीं नहीं, ऐसा नहीं, हम बहुत एक्साइटेड हैं।
देखते हैं कैसा है। वैसे जहाँ बस स्टॉप है वहाँ से लगभग 1 किलोमीटर की दूरी पर है यह suspension bridge. Ultimately friends हम आ गए हैं suspension bridge में, जो कि काफ़ी लंबा है। हम लोग तो पहली बार देख रहे हैं, चल कर देखते हैं इस पर। और मनु और मैं जा रहे हैं, पहले मिथुन और गुड़िया जा चुके हैं, तो मनु और मैं अभी जा रहे हैं suspension bridge में। चलते हैं मनु।
चलिए फिर कम।
ज़बरदस्त suspension bridge है ये, हाँ बहुत लंबा है, मतलब कहना चाहिए एक तरफ नीचे नदी बह रही है और उस तरफ पहाड़ी, उस तरफ गांव है। एक्चुअली उस गांव को जोड़ने के लिए ब्रिज बनाया गया है और सस्पेंशन है, हिलता रहता है थोड़ा सा। कैसा लग रहा है मनु?
अच्छा लग रहा है अब तो, अभी तो एक्साइटमेंट है, बट बीच में जाने से ऐसा डर लग रहा है
वैसे डर नहीं लगेगा वैसे, लेकिन हिल रहा है।
क्योंकि ये बहुत, नहीं डर की बात इसलिए नहीं है क्योंकि ये बहुत स्ट्रांगली इसको कंस्ट्रक्ट किया है, बनाया गया है, बहुत अच्छी तरह से इसको बहुत मजबूती से बनाया है।
एक्चुअली रस्सी है, लोहे की रस्सी है कहना चाहिए, और दोनों साइड दो दो लगी हुई है। और उसके बाद ऊपर भी जो ये है ये भी नट से पूरा कसा गया है अच्छे से, तो कहीं से गिरने कोई चांस नहीं है। लेकिन काफ़ी लंबा है इसलिए झूले जैसा है, ज़बरदस्त। बीच में लेकर चलता हूँ आप लोगों को मैं। मनु फ्रेंड्स मैं आया हूँ कुशमा, ये विलेज है और उस तरफ भी विलेज है और गुप्तेश्वर गुफा भी शायद है, तो इस साइड है।
है इधर इस साइड
हाँ, तो हम लोग इस ब्रिज पर चल रहे हैं, suspension bridge है ये।
उस पर।
अंकल यहीं के रहने वाले हैं, आपका शुभ नाम अंकल?
हाँ, मैं डमरू शर्मा।
अच्छा, तो इस ब्रिज के बारे में कुछ बताइए।
यहाँ भी टेम्पल, सुंदर टेम्पल उसमें है टेम्पल।
अच्छा, उसमें टेम्पल है वहाँ।
पीलो
और ये ब्रिज का हाइट लगभग क्या है?
इसका 344,
344 हाइट है, ऊंचाई, लंबाई बोल, लंबाई।
वो ऊंचाई 144,
अच्छा,
लेंथ।
लंबाई 344
लंबाई इसकी 344 मीटर है और 144 मीटर हाइट है, 140 मीटर हाइट है इसकी।
मीटर, 140 हाइट।
ज़बरदस्त ब्रिज है।
और दूसरा तीसरा भी है इसमें, सब पुल का संजाल है यहाँ, ऐसा ही पुल का।
अच्छा, इस तरह के पूरे ऐसे ही पुल ना, ये पहला है ये।
ये पहला है, पहला है। इसका कमजोरी देख के और में और सुधार हुआ है।
अच्छा अच्छा, कमज़ोर है थोड़ा ये।
ये थोड़ा सा कमज़ोर, थोड़ा सा कमज़ोर। इसमें बाइक चलाने नहीं देना था, प्रशासन ने चलाने दिया, इसलिए ये हिलने लगा, हिलने लगा।
अच्छा, चला नहीं दिया। हिलता है ये, और वो हिलता नहीं वो वाला।
और वो नया है, उतना हिलता नहीं।
हाँ अच्छा फ्रेंड्स, ये जो ब्रिज है इसकी कमजोर, ये थोड़ा कमज़ोर है कहते हैं इसको, अंकल बता रहे हैं जैसा। इसमें बाइकर्स लोग आते हैं तो बाइक चला के इस पार से उस पार जाते हैं, तो थोड़ा ये हिलता है। और जो उस तरफ नया ब्रिज बना है, 7 ब्रिज है ऐसा।
ऐसा सातवटा है यहाँ, 1 2 3 4, 4 पर्वत टू बागलुंग, 3 पर्वत टू पर्वत।
अच्छा अच्छा, 3 पर्वत, यह एक पर्वत से दूसरे पर्वत, मतलब उस तरफ भी विलेज है इसलिए बनाया गया है।
ये हमारा डिस्ट्रिक्ट पर्वत।
यहाँ डर के बैठ गई।
चलते हैं उस पार, देखते हैं कैसा है।
पहले हम ऐसे ऐसे आते थे नीचे, ऊपर से नीचे गई जाके फिर ऊपर।
अच्छा, नीचे नीचे। अच्छा अच्छा, बहुत लंबा, बहुत टाइम लगता था उसमें।
हस।
चलिए ठीक है, धन्यवाद आपका।
हाँ, आपको भी।
इस ब्रिज की एक्चुअल में खासियत इस ब्रिज के बीचों बीच आने से पता लगती है कि एक्चुअल में ब्रिज किस लिए होता है। और मैं ऑनेस्टली स्पीकिंग मेरी ना आगे जाने की हिम्मत नहीं हो रही है, बट फिर भी मैं आप लोगों को बस दिखाने के लिए बड़ी मुश्किल से डरते हुए आगे जा रही हूँ। वैसे ही ऊंचाई से डर लगता है, आप देख सकते हैं, ये देखिए नीचे।
फ्रेंड्स मैं इस ब्रिज पर चल रहा हूँ, देखिए दाएं बाएं नहीं देखना है, देखने से डर लगता है।
हाँ।
यहाँ के रहने वाले अंकल बोल रहे हैं कि इसके आजू बाजू देखने से डर लगता है। चलिए बीच पे चल के आपको मैं साइड व्यू दिखाता हूँ इसका कैसा है। और ये बीच में थोड़ा हिल रहा है ये ब्रिज। हम लोग काफ़ी दिन से सोच रहे थे कि जब भी हम नेपाल पहुँचे कई जगह हम लोग को ये ब्रिज दिखा, लेकिन छोटा छोटा, ये काफ़ी लंबा है। मतलब सोच सकते हैं आप, झूला ब्रिज है कहना चाहिए। फिल्मों में देखना आसान है और इस पर जो फाइटिंग दिखाते हैं फिल्मों में वो तो बहुत आसान दिखती है हम लोगों को, लेकिन रियल में इस पर चढ़ के लगता है ये जब हिलता है इस पर तो बहुत अजीबोगरीब गरीब फीलिंग आती है। और कई सारे लोग आ रहे हैं जा रहे हैं। वो अंकल बता रहे थे कि उस पार के लोग, वो जो उस पार गांव है एक, उस पार के लोग पहले नदी पार करके आते थे। अब ये ब्रिज बनने से काफ़ी सहूलियत हो गई है उनको, अब इस ब्रिज के सहारे इस पार उस पार से इस पार आ जाते हैं। तो चलते हैं आगे की ओर और देखते हैं कैसा है ब्रिज। मुझे तो रियल में थोड़ा डर लग रहा है क्योंकि बहुत हिल रहा है ये, लेकिन फिर भी चलिए, काफ़ी लोग जा रहे हैं तो अब डरना नहीं चाहिए, डर के आगे जीत है। तो मैं भी चल रहा हूँ, आप लोग नज़ारा देखिए ब्रिज का। अभी हम लोग हैं नदी के जस्ट ऊपर, बच्चे मनु सब।
मैं
इतना डर।
जो सोचा था ना वो सक्सेस नहीं हो पा रहा है।
क्यों, क्या
उधर से मनु दौड़ के आएगी, इधर से मैं दौड़ के आऊँगा, तुम शूट करोगे।
क्यों तो हो सकता है मैं उधर से फोटो खींचता हूँ, लेकिन मैं नहीं चला।
<laughs> देखिए नीचे का व्यू दिखाता हूँ आप लोग को मैं। मनु, इस ब्रिज पर आकर कैसा लग रहा है, कैसा अनुभव हुआ?
बस आपके वीडियो के लिए खड़ी हूँ मैं, बहुत डर लग रहा है।
बहुत डर लग रहा है।
बीचों बीच खड़ी हूँ आपके साथ, इस मुझे बहुत डर लग रहा है। लेकिन बट
डरने वाली बात तो है ही। पीनू भी आ गया है, पीनू इतना डर रहा था लेकिन पीनू भी आ गया है।
यहाँ से चलिए, आगे चलिए ना, ये बहुत सीसॉ जैसे हिल रहा है। चलिए आप।
काफ़ी सारे लोग यहाँ पर इस suspension bridge में और काफ़ी सारे लोग आ जा रहे हैं। आप नेपाल से हैं तो इस ब्रिज के बारे में थोड़ा बताएंगे कुछ? क्या नाम है आपका?
Mira LC.
हाँ,
No thanks, मलाई नसोध्नु है प्लिज। मिरा एलसी।
हिंदी नहीं आती आपको?
आउँछ तर मलाई लाज लाग्छ।
हाँ, थोड़ी थोड़ी बोल दीजिए थोड़ा सा। अरे कोई दिक्कत नहीं है, लाज की बात क्या है, हम लोग इंडिया में चलेगा, आपके यहाँ कोई देखेगा नहीं।
No thanks है, sorry।
Okay, it's okay. चलो, तो यहाँ की लड़कियाँ भी काफ़ी शर्माती हैं, यहाँ की लड़कियाँ भी काफ़ी शर्माती हैं। मैंने बात करने की कोशिश की तो वो शर्मा रही थी, तो मुझे शर्म आती है बोलियो। क्या ज़बरदस्त ब्रिज है, क्या ज़बरदस्त नज़ारा है, यहाँ से व्यू भी ज़बरदस्त। देखिए मनु मेरे बगल में खड़ी है, डर रही है, थोड़ी डरी सहमी सी ये भी है। बोले मुझे तो बहुत डर लग रहा है, मेरे वीडियो के लिए सिर्फ आ रही है। चलो अच्छी बात है, मेरे वीडियो के लिए इतना सपोर्ट कर रही है, बहुत अच्छी बात है। नहीं तो घर में बहुत नाटक करती थी, घर में बोलती थी कि खाली video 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 video. अब नेपाल आए हैं तो सपोर्ट कर रही है थोड़ा, है कि नहीं? और काफ़ी रोमांचित कर देने वाला ये प्लेस है। दोनों तरफ पहाड़ी, बीच में नदी और ऊपर यह bridge.
How are you feeling भाभी?
suspension bridge में पैदल यात्रा ज़बरदस्त रही। दो तीन यहाँ ब्रिज है, चलते हैं उन ब्रिजों पर घूमते हैं हम लोग, उस ब्रिज में भी जाकर देखते हैं कैसा लगता है। हम जो सबसे लंबा वाला suspension bridge है वहाँ पहुँचने वाले हैं अभी हम। ये जंगल पार करके जाना पड़ता है, लगभग जो कुशमा विलेज है उससे करीब 1 किलोमीटर की दूरी पर यह ब्रिज है और यह जंगल पार करके जाना पड़ता है। हम लोग चल रहे हैं अभी और देखते हैं यह कितना लंबा है। कहते हैं कि ये अभी लेटेस्ट बना हुआ है, मतलब लगभग 4 साल पहले बना हुआ है, और जिस पे हम पहले गया था वो करीब 9 साल पहले। तो इस ब्रिज पे चलते हैं और काफ़ी इसमें सुधार किया गया है और इस ब्रिज को देखते हैं कैसा है।